नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बेहद महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, आपने एक कहावत तो अवश्य सुनी होगी कि नकल करने के लिए भी अकल की आवश्यकता होती है। दोस्तों, मैं बार-बार कहता हूं कि आप जो है वो अपना जब घर बना रहे हैं, अपने मेहनत की कमाई से आपने ज़मीन ली होगी, उसमें मेहनत के कमाई का दोस्तों पैसा लगने वाला है, तो बिल्कुल आपके पास जानकारी की कोई भी कमी नहीं होनी चाहिए दोस्तों। चूँकि ऑन एन एवरेज मैंने देखा है कि एक इंसान अपने पूरे लाइफ टाइम में मेहनत के कमाई से सिर्फ एक ही घर बनवा पाता है। बिल्कुल सही तरीके से घर होना चाहिए। आपके घर में पूरा परिवार रहता है, इसलिए उसके सुरक्षा के साथ कोई भी खिलवाड़ नहीं होना चाहिए। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे खेत वाले ज़मीन में घर बनाया जा रहा है। दोस्तों, मैं तो साइट पे आया हूँ, लेकिन आप जो है वो वीडियो देख करके भी समझ रहे होंगे कि मिट्टी का प्रकार कैसा है और साथ ही साथ दोस्तों इस मिट्टी में, इस सॉइल में जो लोड बियरिंग कैपेसिटी है वो बहुत हद तक गायब है दोस्तों। मतलब लोड बियरिंग कैपेसिटी इस मिट्टी की कम है। तो दोस्तों बात कर लेते हैं कि क्या ऐसे जगह में flat footing सही है, क्योंकि flat footing बनाने में पैसे कम लगता है, इसलिए ये लोगों को बहुत जल्दी अट्रैक्ट करता है। लेकिन लॉन्ग टर्म में अगर सोचेंगे तो क्या आपके लिए सही है या फिर नुकसानदेह है। साथ ही साथ flat footing किन के लिए बनाया गया है, कहाँ पे दे सकते हैं और कहाँ पे नहीं दे सकते हैं, आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों flat footing, pad footing, जिस तरह से आपको नाम से पता चल रहा है, बिल्कुल दोस्तों इस footing को देखेंगे तो कोई भी इसमें स्टेप्ड footing जैसा स्टेप या फिर स्लोप्ड footing जैसा स्लोप आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये बिल्कुल जो है वो सपाट हो रहता है, ठीक है, फ्लैट रहता है और यही कारण है कि इसका नाम भी दोस्तों जो है वो flat footing रहता है। अब बात कर लेते हैं कि ये किन के लिए बनाया गया और किन के लिए उपयोगी नहीं है। दोस्तों किन के लिए बनाया गया है दोस्तों, ऐसे जगह, चूंकि ये नॉर्मली स्टेप्ड या फिर राफ्ट footing या फिर कंबाइंड footing, इन सबसे दोस्तों ये footing जो है वो थोड़ा सा कमज़ोर माना गया है और ये बनाया गया है उनके लिए जहाँ पे जो सॉइल का, मिट्टी का जो लोड बियरिंग कैपेसिटी है वो ज़्यादा है, तो उस जगह में इस तरीके का flat footing आप बेहिचक दे सकते हैं। ऐसा जगह जहाँ पे दोस्तों भूकंप वगैरह का कोई भी खतरा नहीं है, वहाँ पे इस तरीके का footing आराम से दिलवा सकते हैं। फ़ायदा ये है कि ये footing बनाने में आप देख सकते हैं कि कितना कम दोस्तों कंक्रीट वगैरह का इस्तेमाल हुआ है। तो दोस्तों कम लागत लगते हुए भी मैं आपको बार-बार इस footing को बनाने से मना इसलिए कर रहा हूं दोस्तों, क्योंकि कुछ इसमें खामी है, कुछ इसमें कमी है, जो कि आपको पहले समझ लेना चाहिए। दोस्तों कहाँ कहाँ पे बनवा सकते हैं ये तो मैंने बता दिया है, अब इसका जो कमी है ये भी देख लीजिए। दोस्तों इसको अगर कंपेयर करें स्लोप्ड footing और स्टेप्ड footing, ट्रेपोजाइडल जो footing देते हैं उनसे दोस्तों इन सभी में दोस्तों इसका जो स्ट्रेंथ है, इसका जो मजबूती है इस footing का सबसे कम होता है। दूसरा चीज़ है दोस्तों, जो हमारा कॉलम सेटलमेंट का जो चांस है इस flat footing में सबसे ज़्यादा होता है। इसीलिए दोस्तों जिस मिट्टी की लोड बियरिंग कैपेसिटी कम है वहाँ पर दोस्तों इस तरीके के काम से बचना चाहिए। हाँ, आपका पैसा कम लग रहा है, लेकिन दोस्तों अगर लॉन्ग टर्म में सोचेंगे कि आपको कितने साल तक घर को रखना है तो उस स्थिति में पाएंगे दोस्तों कि आपका अगर मिट्टी उस तरीके का नहीं है या फिर आपका जगह दोस्तों यहाँ पे भूकंप प्रूफ नहीं है दोस्तों, तो ऐसे जगह में इस तरीके का काम बिल्कुल भी आपको हाथ में नहीं लेना चाहिए। और दोस्तों जो भी मिस्त्री व ठेकेदार हैं उनसे भी निवेदन है दोस्तों, चूँकि इस साइड पे देख सकते हैं सॉइल की लोड बियरिंग कैपेसिटी मुझे उतना ज़्यादा नहीं लग रहा है, सॉइल टेस्ट में दोस्तों पूरा पता चल जाएगा, लेकिन फिर भी दोस्तों बावजूद इसके यहाँ पे flat footing दिया जा रहा है, तो ये चीज़ें बिल्कुल दोस्तों आपको समझनी चाहिए कि कहाँ पे flat footing देना है और कहाँ पे नहीं देना है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए जानकारी भरा होगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, इजाज़त दीजिए दोस्तों, नमस्कार, धन्यवाद।